कि दियर स्टुडेंट्स जैसा कि आपको पता है कि क्लास थर्ड सब्जेक्ट साइन्स का हम चिप्टर फॉस्ट लिविंग एंड नॉन लिविंग फिंग्स पड़ रहे हैं तो उसी क्रम में आगे हम अब इस्टडी करेंगे सजी वस्टों का एक करेक्टर यह भी है कि सजी वस्टों महशूस करती हैं फिल करती हैं जब हमें चोट लगती है या जब हम घायल होते हैं तो वी फिल पेन तब हमें दर्द का एहशास होता है हम लोग रशोई घर में बन रहे भोजन का जो शुगंद है उस भोजन के शुगंद को भी महसूस करते हैं आइज, एर्स, नोज, टंग, एंड स्कीन और सेंस आर्गंस आखें, कान, नाक, जीभ और त्वचा यह हमारे ग्यानेंद्रियां हैं सेंस आर्गंस हैं All living things feel the change around them through their sense organs सभी सजी वस्त्वें अपने चारों और sense organs की मदद से महसूस करते हैं, feel करते हैं A dog hang its tongue when it feels hot एक कुत्ता, जब उसे गर्मी महसूस होती है, तो वह अपने जीभ को बाहर निकाल कर hang करता है, लटकाता है A cat can smell milk and a mouse और एक बिल्ली जो है वो दूद का सुगंद लेती है या चुहे का सुगंद लेती है और अपना भोजन करती है Similarly, ठीक उसी तरह, human beings switch on the fan in summer because they feel hot and wear woolen clothes in winters as they feel cold उसी तरह, मनुशिभ है, जब वह ज़्यादा गर्मी महसूस करता है, गर्मी के महसूस में तो अपने पंक, पंकों को, अपने फैन को switch on कर देता है, यानि पंकों को चालू कर देता है and wear woolen clothes in winter as they feel cold और ज़्यादे wear woolen clothes in winters as they feel cold और जब उसे ठंड महसूस होती है, तो वह उनी कपणों को पहनता है, इन winters, ज़्यादे के मौशम में plants do not have sense organs, लेकिन पौधों में ग्यानेंद्रियां नहीं होती है, यानि sense अंग नहीं होते हैं, sense organs नहीं होते हैं but they can feel the change around them, परन्तु वे अपने चारों और के वातावरण को महशूस करते हैं या वातरण वारण में कोई भी परिवर्तन होता है, तो उसे feel करते हैं, महशूस करते हैं A plant kept in the shadow will grow in the direction of sunlight एक पौधा kept in the shadow, यदि एक पौधे को चाया में रखा जाता है तो वह सुर्य के प्रकाश की दिशा में बढ़ना प्रारंब कर देता है यानि वो चाय से shadow से sunlight की तरफ ग्रोथ करता है Non living things do not fail, नर्जी वस्तवें महशूस नहीं करते हैं If you throw your ball, यदि आप अपने गेंद को फेकते हो यानि आप जब बाल को फेकते हो, थ्रो करते हो तो it will not be hurt, nor it will cry तो आपका जो ball है, आपका जो गेंद है न तो वह किसी प्रकार से उसे चोट लगती है यानि न वह घायल होता है और न वह चिलाता है यानि यानि में न तो आपका है